हेलो दोस्तों, Dairy Problems Solutions चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बातें करेंगे वेटोकनाल कंपनी का जो वोक्सम इंजेक्शन आता है, जो कि तीन की तीन ग्राम की पैकिंग में है। आज हम उसके बारे में बात करेंगे कि ये पशुओं के किन किन रोगों को दूर करता है और कैसे यूज करना है, इसका प्राइस है क्या है। तो मेरा निवेदन है कि जो भी किसान भाई हमारे चैनल पर नए हैं तो वो कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ताकि जो हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके और आपका जो फ़ायदा हो सके। तो दोस्तों, पशुओं की जो सबसे भयानक बीमारी है मास्टाइटिस। तो मास्टाइटिस में क्या होता है कि आपके जानवर के थनों में से कई बार खून आना लग जाता है, खून की छिद्दियाँ आने लग जाती हैं, कई बार सफ़ेद छिद्दियाँ आने लग जाती हैं, कई बार आपके पशु का जो दूध है बिल्कुल पानी बन जाता है और कई बार आपके पशु का जो अडर है उसको इतनी ज़्यादा स्वेलिंग हो जाती है कि वो पत्थर की तरह सख्त हो जाता है। तो मास्टाइटिस किसी भी तरह की हो, चाहे क्लिनिकल हो चाहे सब क्लिनिकल हो, तो हर कंडीशन में आप इस इंजेक्शन को यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों, कई बार हम वीटासेप इंजेक्शन लगाते हैं, एंटासेफ टेजो इंजेक्शन लगाते हैं, चाहे वीटासेप टेजो इंजेक्शन लगाते हैं, चाहे वीटासेप प्लस लगाते हैं, चाहे प्लेन वीटासेप लगाते हैं, तो कई बार उनसे आपके जानवर की जो मास्टाइटिस ठीक नहीं हो सकती। तो ये लास्ट में यूज करने वाला जो इंजेक्शन बहुत बढ़िया है। यदि आप इसको शुरू में यूज कर लोगे तो तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं, इसका जो रिजल्ट आपको बहुत बढ़िया मिलेगा। तो वोक्सम इंजेक्शन तीन ग्राम जो कि एंटीबायोटिक आईवी रूट। तो दोस्तों, आपने सिर्फ इसको आईवी रूट ही यूज करना है, यानी कि आपने सिर्फ नाड़ी में ही लगाना है, ना तो आपने इसको चमड़ी में, जानवर की चमड़ी में लगाना है और ना ही मांसपेशियों में डूंगा लगाना है। तो आपको सिर्फ ये आईवी ही यूज करना है, यानी कि नाड़ी में ही लगाना है। तो ये तीन ग्राम की पैकिंग की रेट बात करें तो 800 इसका प्रिंट रेट है और ये 700 के करीब आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा और हर मेडिकल स्टोर पर ये इंजेक्शन उपलब्ध है। तो दोस्तों, ये देखिए सामने आप सब क्लिनिकल और क्लिनिकल मास्टाइटिस, किसी भी तरह की मास्टाइटिस हो तो आप इस इंजेक्शन को यूज कर सकते हैं। और इसको रिपीट करने का क्या है कि छियानवे घंटे तक ये जानवर, यदि आप एक बार अपनी गाय है, भैंस है, यदि उसको लगा दोगे तो छियानवे घंटे तक ये असर करता रहता है, बैक्टीरिया को किल करता रहता है। तो ये एक इंजेक्शन ही काफ़ी है मास्टाइटिस के लिए एंटीबायोटिक के रूप में। तो यदि आपके जानवर को ऐसी प्रॉब्लम हो गई है, यदि आपके जानवर को नॉर्मल छिद्दियाँ आ रही है, खून आ रहा है, यानी कि उसको साथ में कोई स्वेलिंग नहीं है, तो आप अकेला इंजेक्शन ही ये आईवी यूज कर सकते हैं। और जब क्या होता है कि कई बार मस्टाइटिस इतनी बिगड़ी होती है कि आपके जानवर का जो अडर है बिल्कुल पत्थर की तरह सख्त हो जाता है। यदि आप अपने जानवर के अडर को हाथ लगाते हैं तो वो टांगे चलाता है, बहुत ज़्यादा सोजिश हो जाती है और आप थक हार गए हैं कि आपके जानवर की मस्टाइटिस ठीक नहीं हो रही, तो आपने क्या करना है, तो ये इंजेक्शन आपने घोल के पूरा जो आईवी लगाना है, अपनी गाय है भैंस है, और इसके साथ में आप बायरोसिन वन शॉट इंजेक्शन एक लगा दो और एक इंजेक्शन ये लगा दो। जो बायरोसिन वन शॉट इंजेक्शन लगाना है वो आपने आईएम लगाना है। तो जो आप एंटीबायोटिक लगा दोगे तो लंबे समय के लिए ये काम करते रहेंगे। और साथ में आप मैग्लूडाइन बीस एम एल इंजेक्शन लगा सकते हैं, जो कि एक पेन किलर है, स्वेलिंग के लिए भी ये काम करेगा। और साथ में पाँच एम एल आप आइसोफ्लूड इंजेक्शन लगा सकते हैं। तो ये इंजेक्शन आप लगा सकते हैं। जो आपने वॉक्सम और बायरोसिन है वो एक बार ही लगाना है। और यदि आपके जानवर को सोजिश दूसरे तीसरे दिन सोजिश नहीं हटती तो आपने जो बीस एम एल मैग्लूडाइन और पाँच एम एल आइसोफ्लूड लगातार लगाते रहना है। तो तो दोस्तों, यदि आपकी गाय भैंस का जो वज़न है, वज़न की हम बात करें, यदि आपकी गाय भैंस का वज़न तीन क्विंटल के प्लस है, यानी कि चार क्विंटल के करीब है, तो आप ये तीन ग्राम का जो वॉक्सम इंजेक्शन यूज कर सकते हैं। यदि आपके जानवर का जो वज़न है तीन क्विंटल से कम है, तो तीन क्विंटल के यानी कि करीब है, थोड़ा बहुत ऊपर हो चाहे कम है, तो आप उसको ढाई ग्राम का जो इंजेक्शन है वो यूज कर सकते हैं। और जो बायरोसिन वगैरह की यदि ज़रूरत पड़े तो वो आप तीस एम एल, पंद्रह एम एल एक साइड और पंद्रह एम एल एक साइड आपने I am लगाना है। और आइसोफ्लूड आपने पाँच एम एल वो भी I am लगाना है। और जो मैग्लूडाइन इंजेक्शन है आप उसको भी I am लगा सकते हो, उसको आई वी भी आप लगा सकते हो, दोनों रूट में भी लगा सकते हो। तो दोस्तों, यदि आपकी गाय है भैंस है उसको मस्टाइटिस की प्रॉब्लम हो गई है, चाहे वो क्लिनिकल हो चाहे सब क्लिनिकल हो, तो आप इस इंजेक्शन को यूज कर सकते हैं। और यदि ये एक इंजेक्शन लगाओगे तो छियानवे घंटे तक ये पशु के शरीर में काम करता रहेगा, इन्फेक्शन के बैक्टीरिया को मारता रहेगा। तो मिल्क में इसका सेवन डे और मीट में इसका जो अट्ठाईस डे जो पीरियड है उसमें इसका असर रह जाता है। तो यदि आपके जानवर को की जो मस्टाइटिस है भयानक रूप धार गई है तो आप इस वॉक्सम इंजेक्शन को यूज कर सकते हैं। रिजल्ट की बात करें तो रिज़ल्ट इसका बहुत बढ़िया है। तो दोस्तों, यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।